बॉलिवुट की पॉपुलर एक्टरस करीना कपूर खान बीते दिनों से काफी लाइम लाइट में बनी हुई है जिहां दोस्तों जानकारी के आपको बता दे कि जब से खबरें सामने आई हैं कि करीना और सैफ फिर से पेरेंट्स बनने जा रहे हैं करीना कपूर की घर में तेमूर अली खान के बाद एक और नया मेहमान आने वाला है तब से लगातार करीना अपनी प्रेगनेंसी की खबरों को लेकर लाइम लाइट पटोदी हुई नजर आ रही हैं जानकर एक लिए आपको बता दें कि इस बीच कपूर खानदान और पटोदी खानदान में खुशी का माहौल देखने को मिल रहा है वहीं करीना ने हाल ही में पटोदी खानदान के तीनों बच्चों यानि की सारा अली खान इब्राहिम अली खान और तैमूर अली खान के बारे में बातें की हैं और बताया है कि आखिरकार तीनों ही भाई बेनों में क्या कॉमन है जानकरी के लिए आपको बता दें कि करीना ने हाल भी में तीनों बच्चों के साथ अपनी बॉंडिंग को लेकर तमाम बातें शेयर की है अपने इंटरव्यू के दोरान करीना ने तेमूर, इबराहिम और सारा में कुछ कॉमन बातें बताई है जानकरी के लिए आपको बता दें कि करीना ने बताया है कि एक पिता की रूप में सेफ अपने तीनों बच्चों से बेहत प्यार करते हैं करीना कहती हुई नजराईं कि सारा अलिखान की बच्चपन की तस्वीरें तेमूर, अलिखान की तरह है करीना ने बताया कि आखिरकार तीनों बच्चों में क्या कॉमन है करीना कहती हुई नजराई कि तीनों ही भाई बेहनों में पटोदी आखें कॉमन है करीना आगे कहती हुई नजराई कि सेफ ने इबराहिम के बच्पन के बारे में उन्हें कुछ-कुछ बताया है इब्राहिम बहुत ही शांत बच्चा हुआ करते थे वहीं उन्हें आलू चिप्स खाना बेहत पसंद है करीणा ने बताया कि सैफ उन्हें बताते हैं कि उसे साथ से मुझे लगता है कि सारा और तैमूर काफी सेम हैं दोनों अपने पापा यानि की सैफ से काफी मिलते जुटते हैं वहीं सारा को लेकर कहती हुई नजराएं कि सारा सामतवादी और बेहत खुबसुरत है इस तरीके से करीना कपूर खान ने साराली खान और इब्राहिम को ले कर ये राज खोले करीना सारा और इब्राहिम के साथ बेहत प्यारा सा बॉंड शेयर करती है तमाम तस्वीरे और व्यूटियोज में साफत और पर देखने को मिलता है कि करीना सारा और इब्राहिम से भी बेहत प्यार करती है हमारी इस खास रिपोर्ड में इतना ही तब तक के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन न्यूज